हाय एवरीवन, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं projection of planes का first problem. Problem is a hexagonal plate 30 mm side. कुछ बोला नहीं है कैसा hexagon, मतलब हम उसको बाय डिफॉल्ट रेगुलर hexagon मानेंगे। Is resting on HP on one of its edges such that the edge on which it rests on HP makes 45 degree with VP and the plane is inclined at 30 degree to HP. Draw its projections. मतलब यहाँ पे देखिए आप कि प्लेन जो है ना वो HP के साथ उसका एंगल कितना है 30 और VP के साथ का एंगल क्या है 45। तो हम क्या एज्यूम करेंगे इनिशियली कि ये जो प्लेन है वो HP को कैसा है, पैरेलल है। प्लेन का जो है HP के साथ एंगल 30 डिग्री है और VP के साथ एंगल 45 डिग्री है। प्लेन दोनों के साथ इंक्लाइन है, एक को भी पैरेलल नहीं है। तो for the start of the problem, for the start of the problem हम एज्यूम करेंगे कि प्लेन HP को पैरेलल है। ठीक है, अभी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है वो देखते हैं। ये प्रॉब्लम तीन स्टेप में सॉल्व होगा। अपने को क्वेश्चन में से तीन इन्फॉर्मेशन लेनी है, उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे। तो पहले तो पढ़ते हैं, hexagonal plate 30 mm side is resting on HP, resting on HP। तो अभी पहले तो इसको पूछने का, भाई अपना फ्रेंड होता है तो हम क्या करते हैं, उसको फ़ोन करते हैं तो पूछते हैं भाई कहाँ पड़ा है, किधर पड़ा है, कैसा है, ऐसा पूछते हैं ना, किधर है कैसा है। तो उसको भी पूछने का भाई कैसा है किधर है, तो बोलो देखो बोल रहा है वो रेस्टिंग ऑन HP, किधर है, HP में पड़ा हुआ है, one on one of its edges. कैसे पड़ा हुआ है, एज पे पड़ा हुआ है HP में। तो जब वो HP में एज पे पड़ा हुआ है तो अपन क्या करेंगे, ध्यान से देखना, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे उसकी एज आए, इस तरह से hexagon बनाना है, क्योंकि हमको उसको एज पे खड़ा करना है बाद में। हमको ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे एज बना रहे हैं उस पर खड़ा करना है। ये अपना hexagon तो नहीं है, ट्रायंगल है वैसे, पर हम क्या कर रहे हैं इसको ऐसे रखेंगे और उसको एज पे ऐसे खड़ा कर सकते हैं। देखो एज पे ऐसे, मतलब जिस एज पे खड़ा कर रहे हैं उसको लेफ्ट हैंड साइड पे रख रहे हैं, राइट पे भी रख सकते हैं, पर हम जनरली कन्वेंशनली जो है वो लेफ्ट हैंड साइड पे रख के करते हैं, तो एक ही यूनिफॉर्मिटी आ जाए अपने जो सॉल्यूशन है उसमें। देखो इसको ऐसा रखा है, ये hexagon नहीं है, खैर ट्राइंगल है, पर उसको ऐसे रख के हम इसको ऐसे टिल्ट करेंगे, एज पे खड़ा करना है उसको। ठीक है, तो फर्स्ट उसको पूछा, फर्स्ट कंडीशन क्या हुई, कहाँ पड़ा है, कैसे पड़ा है, तो वो पड़ा है HP में और कैसे पड़ा है एज पे। तो HP में आपको 30 साइड का रेगुलर hexagon बना देना है, मतलब उसका, उसको हमने HP में पहले लाई करा दिया, पूरा जो है HP में सुला दिया है उसको। तो HP में जब वो होगा तो उसका जो टॉप व्यू होगा that will be of true shape, उसका टॉप व्यू कैसा होगा, ट्रू शेप का होगा। तो ट्रू शेप पहले बनाने जा रहे हैं हम। तो ये बनाया, कोई भी hexagon बनाने का मेथड यूज़ कर सकते हो। मैं 30 60 सेट स्क्वायर से hexagon बना रहा हूँ। You can use any method you know to draw the hexagon. Hexagon बनाने के लिए आपको कोई भी मेथड आती है तो आप यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे 30 के सेट स्क्वायर से बना रहा हूँ hexagon, देखिए इस तरह से। अभी क्या करेंगे, 30 की साइड काट लेंगे इधर, ऐसे, और यहाँ पे भी ऐसे, ठीक है। इसको थोड़ा डार्क ही है वैसे तो, इसको थोड़ा सा डार्क बना देता हूँ। चलो ये हो गया। अभी क्या करेंगे, फिर से, फिर से हम क्या करेंगे, इसको 30 का एंगल बनाएंगे इस तरफ ऐसे, यहाँ से भी एक 30 का एंगल बनाएंगे ऐसे, ठीक है। फिर ये भी 30 मेजर कर लो, ये भी 30 मेजर कर लो, और ये भी 30 मेजर कर लो, और ये भी 30 मेजर कर लो, ठीक है। फिर यहाँ से इसको ज्वाइन कर लो। तो ये अपना रेगुलर hexagon तो खैर रेडी हो चुका है, रेगुलर hexagon अपना बन चुका है। उसको नाम दे दे A B C D E F, ठीक है। इस तरह से एक रेगुलर hexagon बना देंगे। अभी क्या करेंगे, हमने क्या करा है, ये कंडीशन में रेगुलर hexagon को एचपी में सुला दिया है, मतलब एचपी में लाई कर रहा है ऐसा मान लिया, एज्यूम कर लिया है। अभी उसके प्रोजेक्शन खींचेंगे उस टाइम पे, मतलब उसका फ्रंट व्यू बनाएंगे तो फ्रंट व्यू कहाँ पे होगा, एक्स वाई पे होगा। क्यों एक्स वाई पे होगा, क्योंकि हमने माना है कि वो एचपी में लाई कर रहा है। हमने क्या माना है कि वो एचपी में लाई कर रहा है, इसीलिए उसका जो फ्रंट व्यू होगा वो कहाँ पे आएगा, एक्स वाई पे आएगा। तो एक्स वाई पे उसका फ्रंट व्यू आएगा वो कंडीशन में, ठीक है। उसको नाम दे दो, फ्रंट व्यू है तो इसको नाम दे दो ए डैश बी डैश, ये आ जाएगा सी डैश एफ डैश, और ये D dash E dash, dash देते हैं फ्रंट व्यू में, वो आपको पता है। तो ये अपना जो है ना फर्स्ट कंडीशन देखी, ये वाली फर्स्ट कंडीशन कहाँ पे पड़ा है, कैसे पड़ा है, उससे अपना ये दो फिगर बन गए। अभी नेक्स्ट कंडीशन किसके साथ पूछना है, वो किस में पड़ा हुआ है, एचपी में पड़ा हुआ है। कैसे पड़ा हुआ है, एच पे। तो उसको सेकंड कंडीशन एचपी के साथ का पूछने का, वीपी के साथ का नहीं पूछने का। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, one of its edge is such that the edge which on which it rest on HP makes 45 degree with VP। नहीं, ये कंडीशन पहले नहीं देखना है, भले पहले दिया हुआ है, क्योंकि हमने उसको एचपी में रखा हुआ है इनिशियली, उसीलिए अपना को सेकंड कंडीशन एचपी के साथ का देखने का, ये अपनी सेकंड कंडीशन हो गई। और थर्ड कंडीशन वीपी के साथ देखेंगे। अगर वो वीपी में पड़ा होता तो हम सेकंड कंडीशन वीपी के साथ की देखते और थर्ड कंडीशन एचपी के साथ की देखते हैं, पर यहाँ पे ये एचपी में पड़ा हुआ है इसलिए हम फर्स्ट कंडीशन एचपी के साथ की देखेंगे, मतलब सेकंड कंडीशन एचपी के साथ की देखेंगे और थर्ड कंडीशन वीपी के साथ की देखेंगे। चलो एचपी के साथ उसका एंगल कितना है, 30 डिग्री है ना। तो हम कर क्या रहे हैं बेसिकली, पहले उसको ऐसे सुला दिया, hexagon नहीं है खैर ये ट्राइंगल है अपना, प्लेन जो है वो hexagon नहीं है, पर हमने इसको सुला दिया एचपी में, पहले ऐसे उसके व्यू बना दिए फ्रंट व्यू टॉप व्यू। अभी उसको ऐसे खड़ा करेंगे by keeping its angle with VP as a constant, हम इसको खड़ा करेंगे, उसका एंगल वीपी के साथ कांस्टेंट रख के हम उसको खड़ा करेंगे। तो ये जो है ना वो 30 डिग्री का एंगल बनाने का ऐसा यहाँ पे, ठीक है। उसको खड़ा कर रहे हैं ऐसे वीपी के साथ एंगल बना, एचपी के साथ एंगल बना रहे हैं, ये वाला जो भी है। तो क्या होगा उस टाइम पे उसका फ्रंट व्यू जो है वैसा का वैसा रहेगा, खाली इंक्लाइन हो जाएगा 30 डिग्री पे एक्स वाई के साथ। तो ये 30 का इंक्लिनेशन। फिर क्या करेंगे, यहाँ से जो है ना ये मेजर कर लो कितना है ये, ये जो भी है राउंडर से भी कट कर सकते हैं आप, ये आप राउंडर से भी कट कर सकते हैं। यहाँ से ये जो भी है मेजर कर लो, यहाँ से कितना है ये 54 जैसा है, तो 54 यहाँ पे ले लो। चलो ये आ गया लगभग, और ये उसका मिड पॉइंट है लगभग, तो ये भी आपका हो गया। यहाँ पे नाम दे दो, हम किसके ऊपर खड़ा कर रहे हैं उसको, ए बी के ऊपर, मतलब A dash B dash C dash F dash और डी डैश ई डैश। देखो हम का, ये क्या हो गया कि प्लेन जो है ना उसको पहले एचपी में लाई करा दिया फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप में उसका एंगल बना दिया एचपी के साथ, क्योंकि उसको एचपी में रखा था इसीलिए, ठीक है। तो क्या होगा देखो, इसको यहाँ से प्रोजेक्ट करो नीचे, ये तीनों पॉइंट्स को 1 2 और 3 यहाँ से प्रोजेक्शन लिए, यहाँ से ऐसे हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन ले लो इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ से जो प्रोजेक्शन आए उनको मिला देने का, तो आपका टॉप व्यू बन जाएगा इन दैट कंडीशन। जैसे यहाँ से ए, यहाँ से ए आया तो उसको ए नाम दे दो, यहाँ से बी, यहाँ से बी आया तो उसको बी नाम दे दो, यहाँ से सी आया, यहाँ से, यहाँ से सी आया, यहाँ से सी आया, सी के प्रोजेक्शन नहीं खींचे, खींच लो, इसको नाम दे दो सी, यहाँ से डी, यहाँ से डी, इसको नाम दे दो डी, यहाँ से ई, यहाँ से ई, इसको नाम दे दो ई, यहाँ से एफ, यहाँ से एफ, इसको नाम दे दो एफ। ये हो गया। अभी देखो इस कंडीशन में जब हमने प्लेन को इंक्लाइन किया एचपी के साथ, तो उसका जो है टॉप व्यू बन गया अपने पास। टॉप व्यू कुछ इस, इस तरह से बनेगा, है तो हेक्सागन पर थोड़ा सा क्या छोटा हो गया है, क्योंकि इंक्लाइन कर देंगे तो क्या होगा कि ऊपर से अपने को उसका ट्रू शेप नहीं दिखाई देगा, अपने को ट्रू शेप नहीं दिखाई देगा। देखो ये एज का साइज तो सेम ही है, पर ये एज जो है ना थोड़ा सिकुड़ गया है। ए एज, ए जो साइड था समझो ये वो लाइन सिकुड़ गया, थोड़ा छोटा हो गया। देखो आप, क्योंकि टॉप व्यू में समझो इसको ऐसे सुलाया तो आपको उसका ट्रू शेप दिख रहा है, पर अगर उसको ऐसे खड़ा करेंगे इंक्लिनेशन पे तो उसका ट्रू शेप नहीं दिखेगा, वो थोड़ा सा छोटा दिखेगा ऊपर से आपको। ठीक है, चलो अभी क्या करना है, ये फर्स्ट कंडीशन से हो गया अपना, ये फर्स्ट फिगर, ये सेकंड फिगर, ये थर्ड, ये फोर्थ, इस तरह से बनाना है। मतलब ये फर्स्ट कंडीशन जो है कंडीशन 1 से ये हुआ, ये कंडीशन 2 से ये होगा। अभी कंडीशन 3 देखनी है। अभी कौन सी कंडीशन देखनी है? कंडीशन 3 देखनी है। तो कंडीशन 3 क्या कर देखनी है कि such that the edge on it rest on HP makes 45 with VP। जिस एज पे एचपी में पड़ा हुआ है उसका वीपी के साथ एंगल 45 है। जिस एज पे वो एचपी में पड़ा है उसका वीपी के साथ एंगल 45 है। कौन सी एज पे एचपी में खड़ा किया हमने? एबी पे। तो एबी का वीपी के साथ एंगल कितना है? 45। मतलब हमको क्या करना है, ये पूरा जो hexagon है ना उसको टिल्ट करना है जिससे कि उसकी एबी एज जो है ना वो 45 डिग्री पे आ जाए। अपना मेन पर्पस क्या है एज पर क्वेश्चन कि हमको इसको hexagon को टिल्ट करना है। कैसे टिल्ट करना है? जिससे कि उसकी जो ए बी एज है ना वो 45 डिग्री पे आ जाए, क्योंकि क्वेश्चन में बोला हुआ है। तो हम क्या करेंगे, देखो पहले हमने क्या किया, समझो ये hexagon नहीं है भाई, फिर से बता रहा हूँ मैं आपको। ये पहले उसको सुला दिया ऐसे एचपी में, फिर उसको ऐसे खड़ा किया, फिर उसको ऐसे रोटेट कर रहे हैं जिससे कि उसका वीपी के साथ एंगल बन जाए। ठीक है, पहले उसको ऐसे सुलाया, ठीक है, फर्स्ट स्टेप, डांस में स्टेप होते हैं ना वैसा ही कुछ समझ लीजिए। तो ऐसे उसे पहले एचपी में रख दिया, फिर उसको ऐसे करा, फर्स्ट स्टेप एचपी के साथ एंगल बना दिया। सेकंड स्टेप में क्या हुआ, अपने को थर्ड, थर्ड और फोर्थ फिगर मिल गए। उसके बाद क्या करना है, उसका वीपी के साथ इस कंडीशन में मैंने परपेंडिकुलर रखा है। अभी इसको इंक्लिनेशन बनाने का वीपी के साथ कौन सा, किसका इंक्लिनेशन बनाए, जिस एज पे वीपी में पड़ा है उसका इंक्लिनेशन बनाना है। तो उसका इंक्लिनेशन बना डालो, और क्या, ए बी जो है वो रख दो यहाँ पे, ए बी जो है वो रख दो, कितना है ए बी आपके पास, ये जो भी है वो रख दो। ए बी यहाँ पे कितना है, थर्टी एम एम है, ठीक है ना। ए बी रख दिया यहाँ पे, ए बी को हमने इंक्लाइन कर दिया। अभी बाकी सब पॉइंट्स जो है ना उसके रिस्पेक्ट में अपने को लोकेट करने पड़ेंगे। बाकी सब पॉइंट्स जो है ना वो क्या करना पड़ेगा, उसके रिस्पेक्ट में लोकेट करने पड़ेंगे। कैसे करेंगे देखो, हम क्या कर रहे हैं, एक तरीका ये है, देखो ये ए ई जो है ना ए बी को परपेंडिकुलर जा रहा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ एक्चुअली इसको ऐसे टिल्ट करेंगे तो ये ए हो जाएगा और ये बी हो जाएगा, ठीक है ना। This is A and this is B, ऐसे टिल्ट कर रहे हैं इसको। तो देखो ऐसा हो गया। अभी ए में से देखो ए ई जो है ना ए बी, ए, ए बी को परपेंडिकुलर है, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन बना दो, वैसे ही एक परपेंडिकुलर लाइन यहाँ से बना दो, ठीक है। वैसे ही क्या करोगे, ये परपेंडिकुलर लाइन बनाई, अभी यहाँ से ई पॉइंट कितना डिस्टेंस है वो मेजर कर लो। ये रा-, काम आप राउंडर से भी कर सकते हो, ये काम आप राउंडर से भी इजीली कर सकते हो। ये 45 है तो यहाँ पे मैं 45 ले लेता हूँ, यहाँ पे भी 45 होगा, ये डिस्टेंस बी से डी का, तो वो 45 ले लो, ठीक है। ये आ गया, मतलब अपना कौन सा पॉइंट आ गया, ये ई आ गया और ये डी आ गया, ठीक है। अभी क्या करना है, यहाँ से ये इसका जो है मिड पॉइंट ले लो ए ई का, ए ई 45 है तो लगभग कितना होगा, 22.5 होगा ऐसे। और यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन बना दो, किसको, ए ई को, कौन सा लाइन बना रहे हैं हम? ये वाला सी एफ, सी एफ बना रहे हैं, उसके ऊपर सी और एफ पॉइंट आ जाएंगे। उसके ऊपर क्या हो जाएगा? सी और एफ पॉइंट आ जाएंगे। This one way out, you can do this with use of rounder also. यही काम आप राउंडर से भी कर सकते हो। तो पहले क्या करोगे, ये सी एफ जो है ना, यहाँ से मेजर कर लो इतना, या तो ये मेजर कर लो तो भी चलेगा, ये मेजर कर लो तो भी चलेगा। मैं ये मेजर कर लेता हूँ, कितना है? 15 है लगभग, तो यहाँ से 15 ले लो, बस हो गया आपका ये सी, और यहाँ से 15 ले लो, ये हो गया आपका, ये सी हुआ और ये हो गया एफ। अभी इसको कर दो ज्वाइन सभी पॉइंट्स को, तो ये जो है आपका हेक्सागन टिल्ट हो गया। जो फिगर नंबर 4 है ना, उसको टिल्ट करना है। बच्चे क्या करते हैं कि मिस्टेक फिगर नंबर 1 को टर्न कर देते हैं। फिगर नंबर 1 को टर्न करोगे तो मार्क्स कट जाएंगे, मार्क्स भी टर्न हो जाएंगे आपके, ठीक है। तो वो नहीं करना है गलती से, ये कॉमन मिस्टेक है। मोस्ट कॉमन मिस्टेक ये है कि बच्चे इसको टिल्ट कर देते हैं 1 नंबर को, 1 नंबर को नहीं, 4 नंबर को टिल्ट करके 5 नंबर मिलेगा। चलो 4 को टिल्ट करके 5 मिल गया। अभी क्या करना है, ये मिल गया है, अभी इसको प्रोजेक्ट करो ऊपर, यहाँ से प्रोजेक्शन ले लो, 6 के 6 पॉइंट में से प्रोजेक्शन आ जाएंगे इस तरह से, 6 के 6 पॉइंट में से प्रोजेक्शन आ गए। अभी क्या करोगे, यहाँ से भी हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन बना डालो, ये तो बना हुआ है एक्स वाई ऑलरेडी, तो प्रोजेक्शन बन गए। अभी पॉइंट्स को मिलाना है, ध्यान से देखो कैसे करते हैं। ये समझो बी है और यहाँ से बी, जहाँ मिलेगा उसको नाम दे दो बी डैश, यहाँ से सी और यहाँ से सी, जहाँ पे मिले उसको नाम दे दो सी डैश, फिर यहाँ से डी और यहाँ से डी, जहाँ मिले उसको नाम दे दो डी डैश, यहाँ से ई, यहाँ से ई, जहाँ पे मिले उसको नाम दे दो ई डैश, फिर यहाँ से एफ, यहाँ से एफ, जहाँ पे मिले उसको नाम दे दो एफ डैश, और यहाँ से ए, यहाँ से ए, जहाँ पे मिले उसको नाम दे दो ए डैश, ठीक है। तो ये जो है, ये सभी पॉइंट जो मिले उसको ज्वाइंट कर दो, बूम फिनिश, बात ख़त्म हो गई। ये अपना प्रोजेक्शन बन चुका है, प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन्स बन चुका है। ये प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन्स अपना लगभग ख़त्म हो गया है। अभी बाकी है तो क्या है, समझो जो अपने को डायमेंशन दे के रखे हैं क्वेश्चन में, वो यहाँ पे पुटअप कर दो 45 डिग्री, और ये जो साइड है उसके भी डायमेंशन देने के, डायमेंशन देना अब नहीं भूलने का, हाँ भाई, नहीं तो आधा मार्क फटाक से कट जाएगा आपका एग्जामिनेशन में। अपने को मार्क्स कटवाने नहीं है, अपने को मार्क्स लाने हैं, ठीक है। तो ये जो भी है साइड 30 एम एम ले लो, बस इतना, बस ये फिनिश हो गया प्रॉब्लम। आई होप आप सब समझ गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम में हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे।